साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में दोस्तों एक बहुत ही महत्वपूर्ण सा टॉपिक अपन डिस्कस करने वाले हैं और ये टॉपिक जुड़ा हुआ है दोस्तों Fluid Therapy से, यानी पशुओं की विभिन्न बीमारियों में अलग-अलग प्रकार के फ्लूइड अपने को चढ़ाने होते हैं। आईवी ड्रिप के माध्यम से जो फ्लूइड अपन चढ़ाते हैं, कौन-कौन से फ्लूइड अपने को काम लेने होते हैं, कौन-कौन सी बीमारियों में कौन-कौन से फ्लूइड अपने को काम में लेने होते हैं, कितनी मात्रा में इसको अपने को लगाना चाहिए और क्या-क्या सावधानियां अपने को रखनी चाहिए इनके उपयोग के समय, ये सारी जानकारी आज के इस वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो अपन शुरू करते हैं Fluid Therapy in Animals। सबसे पहले देखिए दोस्तों कौन-कौन से फ्लूइड्स मार्केट में अवेलेबल होते हैं और कौन-कौन से फ्लूइड्स अपने को ज़रूरी होते हैं पशुओं के उपचार के लिए, उनके बारे में अपन डिस्कस करते हैं थोड़ा शॉर्ट में। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों एक फ्लूइड आएगा अपने पास नॉर्मल सेलाइन यानी एनएस के नाम से, जो कि 0.9% एन ए सी एल का जो नॉर्मल सेलाइन सॉल्यूशन होता है, इसका उपयोग भी अपन करते हैं। उसके अलावा जनरली जो यूज लेते हैं अपन रिंगर लैक्टेट है, जो कि बहुतायत से अपन उपयोग में लेते हैं, रिंगर लैक्टेट यानी RL का। पशुओं के उपचार के लिए RL का उपयोग बहुत ज़्यादा अपन करते हैं। उसके अलावा बात करें दोस्तों तो DNS का यूज अपन लेते हैं, या जो डेक्सट्रोज की प्रिपरेशंस होती है जैसे D5 है, D10 है, D20 है या D25 है, इन सब का उपयोग अपन पशु चिकित्सा के बहुत सारे केसेज में करते हैं। तो ये कुछ फ्लूइड्स हैं जनरली जिनको अपन एनिमल को देते हैं, एनिमल्स के ट्रीटमेंट के लिए उपयोग में लेते हैं। तो आज के इस वीडियो में इन सभी फ्लूइड्स के बारे में अपन जानकारी लेंगे कि कौन से फ्लूइड का उपयोग कौन सी बीमारी में अपने को करना चाहिए। तो दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होने वाला है, तो अपने साथियों के साथ इसको अधिक से अधिक शेयर करें। उसके अलावा एक जानकारी और दे दूं मैं आपको, तो निकट भविष्य में यानी कुछ ही समय पश्चात अपने यूट्यूब चैनल पर ऑनलाइन क्लासेज स्टार्ट की जाने वाली है, जो कि एकदम निःशुल्क रहेगी। उसमें अपन ASDP का पाठ्यक्रम लेंगे, यानी LSA का जो भी पाठ्यक्रम होता है, जो कॉलेज में डिप्लोमा में जो पढ़ाया जाता है, वो पूरा पाठ्यक्रम अपन अपने चैनल पर पढ़ेंगे। उसके अलावा LSA की जो भर्ती परीक्षा होती है उसका जो भी पाठ्यक्रम है वो भी अपने चैनल पर डिस्कस करेंगे, उसमें पूरा ऑनलाइन क्लासेज होगी अपनी। उसके अलावा जो क्वेश्चंस हैं क्वेश्चन सीरीज चलाएंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए भी सीरीज चलाएंगे। उसके अलावा अदर स्टेट्स के जो भी एग्जाम्स होते हैं उनकी भी ऑनलाइन क्लासेज अपन यहाँ पे स्टार्ट के अलावा जो भी फील्ड प्रैक्टिसेज होती है, जो कॉमन कोर केसेज होते हैं जो अपने को डिस्कस करने चाहिए, जिनकी जानकारी अपने को होनी चाहिए, वो सारी जानकारी आ, आ, अपने चैनल पर अपन शुरू करने वाले हैं ऑनलाइन क्लासेज के माध्यम से। तो आप अपने कमेंट्स में बता सकते हैं कि किस प्रकार की क्लासेज, किस प्रकार के टॉपिक्स आप अपने चैनल पर ऑनलाइन क्लासेज के माध्यम से देखना चाहते हैं, वो अपने कमेंट सेक्शन में बताइए। ये सभी पाठ्यक्रम, ये सभी ऑनलाइन क्लासेज है वो पूर्णतया निःशुल्क रहेगी। तो जो भी वेटनरी स्टूडेंट्स हैं या जो प्रैक्टिशनर्स हैं या जो किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी लोगों के साथ अपने इस वीडियो को शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों को अधिक से अधिक फ़ायदा मिल सके। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों।
Fluid Therapy in Animals की। तो सबसे पहले बात करते हैं अपन एनएस की। एनएस यानी नॉर्मल सेलाइन जो होता है दोस्तों, पॉइंट नाइन परसेंट एनएसीएल का सॉल्यूशन होता है, नॉर्मल सेलाइन सॉल्यूशन होता है। इसका जो सबसे ज़्यादा उपयोग अपन करते हैं दोस्तों वो कंडीशन होती है फीवर की। फीवर के केस में जब एनिमल का बॉडी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, या जैसे हीट स्ट्रोक की कंडीशन मान ले, गर्मियों के दिनों में जो विदेशी नस्ल की गायें होती है या बफेलो होती है, इनमें बहुत ज़्यादा हीट स्ट्रोक के केस अपने को देखने को मिलते हैं। जनरली जो एग्जोटिक ब्रीड की कैटल्स होती है उनमें अपने को हीट स्ट्रोक के केस देखने को मिलते हैं, जिसमें क्या होगा, एनिमल की बॉडी का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा राइज हो जाता है, बहुत ज़्यादा सैलाइवेशन होने लगता है, पेंटिंग होने लगती है, रेस्पिरेटरी रेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ऐसी कंडीशंस में अपने को एनएस का उपयोग करना होता है। अब एनएस के साथ अपन इसमें ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन लगाते हैं आईवी तक, जिसकी वजह से उसका बॉडी टेम्परेचर बहुत जल्दी नॉर्मल रेंज में आ जाता है। तो सबसे पहले उपयोग करते हैं अपन एनएस का फीवर की कंडीशन में। उसके अलावा बात करें दोस्तों हीट स्ट्रोक की कंडीशन में अपन इसका उपयोग करते हैं। उसके अलावा बात करें तो ओवर वेंटिलेशन, जहां भी हाँफने की स्थिति है या रेस्पिरेटरी रेट बहुत ज़्यादा हो गई है जानवर की, उस स्थिति में अपने को एनएस का उपयोग करना चाहिए। उसके अलावा पॉइजनिंग का कोई भी केस हो उसमें अपन एनएस का उपयोग करते हैं। उसके अलावा टॉक्सीमिया की कंडीशन में अपन एनएस का उपयोग करते हैं। उसके अलावा दोस्तों एनएस का जो सबसे ज़्यादा उपयोग, सबसे इंपॉर्टेंट जो यूज होता है वो होता है वॉमिटिंग के केस में। बहुत सारे लोगों को ये डाउट रहता है कि वॉमिटिंग के केस में अपने को रिंगर लैक्टेट का उपयोग करना चाहिए, परंतु वोमिटिंग के केस में एनएस का उपयोग करना चाहिए, ना कि रिंगर लैक्टेट का। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि वोमिटिंग यानी वोमिशन की अगर कंडीशन बनी हुई है, जैसे जनरली अपन डॉग्स के केस में देखते हैं, वोमिटिंग की अगर स्थिति है तो वहाँ पे अपने को एनएस का यूज करना होता है। उसके अलावा दोस्तों बात करें तो एल्केलोसिस की जो कंडीशन होती है उसमें भी अपन एनएस का उपयोग करते हैं। तो ये बहुत सारी स्थितियाँ हैं, बहुत सारी बीमारियाँ हैं जहाँ पे अपने को नॉर्मल सेलाइन का यूज करना होता है। अब बात करते हैं दोस्तों रिंगर लैक्टेट की, आरएल। आरएल बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्लूइड होता है अपने ट्रीटमेंट के अगर केसेज की बात करें अपन तो, तो जन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है इसका डायरिया के केसेज में। उसके अलावा रूमिनल इम्पैक्शन की कंडीशन हो, रूमिनल ओवरलोड हो गया हो या एसिडोसिस की कंडीशन हो, उसमें ड्रग ऑफ चॉइस होता है डायरिया के केस और एसिडोसिस की स्थिति में ड्रग ऑफ चॉइस या फ्लूइड ऑफ चॉइस बोल सकते हैं अपन रिंगर लैक्टेट को। तो डायरिया हो या रूमिनल एसिडोसिस हो, ऐसी स्थितियों में अपने को रिंगर लैक्टेट का उपयोग करना होता है। उसके अलावा कोलिक की स्थिति या पेट दर्द से संबंधित, रूमन से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो, वहाँ पे अपन आरएल का उपयोग करते हैं। स्पेशली घोड़े में देखते हैं अपन कोलिक की कंडीशन, तो वहाँ पे अपने को रिंगर लैक्टेट का उपयोग करना होता है। उसके अलावा दोस्तों बात करें अपन तो हाइपोवोलेमिक शॉक की अगर स्थिति बनी हुई है तो वहाँ भी रिंगर लैक्टेट का उपयोग अपन करते हैं। उसके अलावा कीटोसिस के केस में भी अपने को रिंगर लैक्टेट का उपयोग करना होता है। कीटोसिस की स्थिति में ग्लूकोज लेवल डाउन होता है तो वहाँ पे अपन डी ट्वेंटी फाइव या डी ट्वेंटी यानी RINTOSE INTALYTE का भी उपयोग करते हैं। उसके साथ में अपने को रिंगर लैक्टेट का यूज भी कीटोसिस की स्थिति में करना चाहिए। उसके अलावा बात करें दोस्तों तो जो डेक्सट्रोज प्रिपरेशंस होती है, जैसे डी एन एस की बात करें या डी फाइव है, डी टेन है, डी ट्वेंटी है या डी ट्वेंटी फाइव है, ये जो प्रिपरेशंस होती है इनमें डेक्सट्रोज होता है यानी ग्लूकोज होता है। अब ग्लूकोज की आवश्यकता जानवर के शरीर में कब होगी? जब वो नेगेटिव एनर्जी बैलेंस में जा चुका है, यानी उसके शरीर में एनर्जी का जो प्रोडक्शन है वो कम हो गया है, उसका एनर्जी लेवल डाउन हो गया है। उस स्थिति में अपने को डी एन एस, ये जो डेक्सट्रोज प्रिपरेशंस होती है उनका उपयोग करना होता है। अब जनरली बात करें अपन तो जैसे डी, हाँ, डिहाइड्रेशन के केसेज हैं, ठीक है, जहाँ पे फ्लूइड लॉस हो गया है एनिमल की बॉडी से या ब्लड लॉस हो गया है जिसकी वजह से उसका जो फ्लूइड वॉल्यूम है बॉडी का वो डाउन हो गया है, डिहाइड्रेशन की स्थिति हो गई है, वहाँ पे अपने को डी एन एस का उपयोग करना होता है। उसके अलावा जो हायर प्रिपरेशंस होती है डेक्सट्रोज की, जैसे डी ट्वेंटी फाइव या ट्वेंटी की बात करें अपन, जैसे RINTOSE है, INTALYTE मार्केट में अवेलेबल होती है, जनरली RINTOSE और INTALYTE के नाम से मार्केट में ईजिली अवेलेबल है। तो इनका उपयोग जब अपन करते हैं दोस्तों, जब जानवर का नेगेटिव बॉडी का जो एनर्जी बैलेंस है बहुत डाउन हो जाता है, जैसे बात करें कीटोसिस की कंडीशन है या डाउनर काउ की स्थिति बन गई है या मिल्क फीवर की कंडीशन भी अपने को देखने को मिलती है कई बार, जिसमें अपन कैल्शियम के साथ RINTOSE भी अपन यूज में लेते हैं। उसके अलावा दोस्तों जहाँ भी एनिमल नेगेटिव एनर्जी बैलेंस में चला गया है, हाइपोथर्मिया की कंडीशन अपने को देखने को मिल रही है, बॉडी टेम्परेचर भी डाउन है, ठीक है, एनर्जी लेवल भी डाउन है, उस स्थिति में अपन RINTOSE और INTALYTE का उपयोग करते हैं। और अगर हाइपोथर्मिया हो रहा है तो उस स्थिति में इनको अपन फ्लूइड्स को थोड़ा हल्का गर्म करके बॉडी टेम्परेचर के बराबर गर्म करके भी यूज में लेते हैं। तो ये बहुत सारे फ्लूइड्स हैं जिनका उपयोग अपन पशु चिकित्सा में बहुत सारे केसेज में अपन करते हैं। उसके अलावा दोस्तों एनएस के बारे में एक चीज़ और बताना चाहूँगा आपको मैं, अगर किसी एनिमल के ट्रीटमेंट के अपन ने स्टीरॉइड्स का यूज़ बहुत ज़्यादा किया है, लंबे समय तक स्टीरॉइड्स का यूज़ किया है, तो उस स्थिति में अपने को एनएस का यूज ही करना चाहिए, ताकि जो स्टीरॉइड्स का कंसनट्रेशन है ब्लड में वो डाउन हो जाए और एनिमल जल्दी रिकवर हो सके। तो यहाँ से अपने को कॉमन सी बात पता लग गई है दोस्तों कि जो डेक्सट्रोज की प्रिपरेशंस होती है उनका उपयोग एनर्जी लेवल को बूस्ट करने के लिए किया जाता है, यानी एनर्जी बूस्टर होते हैं। डीएनएस है, डेक्सट्रोज की जो भी प्रिपरेशंस होती है, डी फाइव है या डी टेन है या RINTOSE है या INTALYTE है, ये सभी एनर्जी बूस्टर की तरह काम करते हैं। जहाँ पे जानवर को एनर्जी की रिक्वायरमेंट है वहाँ पे ये फ्लूइड्स अपन यूज में लेते हैं। किसी भी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन अगर आपको होता है तो अपने कमेंट सेक्शन में बताइए, उसका निश्चित रूप से निस्तारण अपन करेंगे। और ऑनलाइन क्लासेज जल्दी ही स्टार्ट होने वाली है, तो अधिक से अधिक लोगों के साथ अपना ये वीडियो शेयर करें ताकि मैक्सिमम लोगों को इसका फ़ायदा मिल सके। जो भी ऑनलाइन क्लासेज होगी वो पूर्णतः निःशुल्क होगी। धन्यवाद।